तो इस वीडियो में बताएंगे कि पीएफ अप्लाई कैसे करते हैं घर बैठे mobile se, ठीक है। तो सबसे पहले अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हम प्ले स्टोर पे आते हैं और प्ले स्टोर पे सर्च करेंगे उमंग ऐप, ठीक है। ये हमारे पास इंस्टॉल है तो आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। हम इसको डायरेक्टली ओपन करते हैं, ठीक है। हम इसको ओपन करते हैं। हमने इसको, ये हमारे पास है तो हम इसको ओपन कर रहे हैं, ठीक है। अभी ओपन हो जाएगा, उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे की तरफ, ठीक है। और अगर यहाँ नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पे सर्च करेंगे EPFO, ठीक है। यहाँ पे आए, यहाँ पे आ गए हम। फिर यहाँ पे डालेंगे, यहाँ मोबाइल नंबर डाल करके लॉगिन करेंगे। लॉगिन हो जाएगा तो फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ लिखा है यूएएन, ठीक है, और नीचे लिखा है इंटर ओटीपी। तो यहाँ पे आप यूएएन नंबर डालें और यहाँ पे करें हम गेट ओटीपी। गेट ओटीपी किया हमने और यहाँ पे आ जाएगा आपका ओटीपी जो आएगा वहाँ पे इंटर करना है, ठीक है। यहाँ जो ओटीपी आया हम यहाँ इंटर कर देते हैं और यहाँ पे इसे सबमिट कर देते हैं। जब हमने हमने यहाँ सबमिट कर दिया तो ये देखिए हमारी डिटेल्स यहाँ पे आ गई है, ठीक है। अब जब हमारी डिटेल्स आ गई है, यहाँ देखिए लिखा है bank account number verify enter field, ठीक है। अकाउंट नंबर यहाँ पे इंटर करना है और उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट करना है। जैसे हम नेक्स्ट करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा पीएफ नंबर, ठीक है, ठीक है। जब ये पीएफ नंबर आ जाएगा उसके बाद हम यहाँ पे फिर से नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे एम्प्लॉय एड्रेस डालना होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे एम्प्लॉय एड्रेस डालते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम यहाँ पे पिन कोड डाल देते हैं, यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ डिस्ट्रिक्ट, और यहाँ पे भी सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ करने के बाद यहाँ एड्रेस इंटर करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आएगा थर्टी वन, ठीक है। यहाँ थर्टी वन आया, I want to apply for claim tab, तो यहाँ थर्टी टू होगा क्योंकि हम एडवांस निकाल रहे हैं तो थर्टी टू होगा, ठीक है। पर्पज फोर, तो पर्पज में यहाँ जाएंगे हम, यहाँ पे इनलेस करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे अमाउंट डालेंगे, यहाँ पे अमाउंट कितना डालना है, यहाँ पे अमाउंट हम डाल देते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा क्लिक अपलोड, यहाँ पे कैंसल चेक का फ़ोटो इंटर करना है, तो यहाँ पे इसको हम ओपन करेंगे, ठीक है। और यहाँ से गैलरी से कैंसल चेक हम उठाएंगे और यहाँ से हमने कैंसल चेक ले लिया है, ठीक है। और ये कैंसल चेक हमने यहाँ से ले लिया है और यहाँ से क्रॉप करके और उसके बाद यहाँ चेक बॉक्स पे क्लिक करके, ठीक है, और यहाँ गेट आधार ओटीपी पे हम क्लिक कर देंगे। अब एक ओटीपी आएगा, ठीक है, वो ओटीपी यहाँ पे हमें इंटर करना है, सात सौ छियासी जीरो इकतीस, ठीक है। अब ये ओटीपी हम यहाँ सबमिट कर देते हैं और ओटीपी जैसे सबमिट करते हैं तो ये देखिए यहाँ पे सक्सेस हो गया ओटीपी, ठीक है।
तो ये देखिए हमारा ये जो डेट है इक्कीस फरवरी इतना का, और ठीक है, और ये देखिए online claim submitted at portal okay हो चुका है। ठीक।